Hello students, welcome back once again to online video classes. So finally we are back with the term 2 math syllabus. जो आपका Term-2 का जो मैथ्स है उसको हम डिस्कस करने वाले हैं। वन शॉट क्लास रहने वाला है ये, जिसमें कि हम Term-2 maths का जितना भी पोर्शन है सारा को एक Video में ही कंप्लीट करने का ट्राई करेंगे। Starting from your QUADRATIC EQUATION chapter, QUADRATIC EQUATION, then your AP, then your CIRCLES, then your STATISTICS, then your SURFACE AREA VOLUME, then your CIRCLES. So ठीक है, इतना सारा चैप्टर है आप लोगों का Term-2 का, उसको हम वन बाय वन डिस्कस करेंगे। मैं ट्राई करूँगा मिनिमम टाइम में आपको मैक्सिमम आउटपुट देने का, जितना भी कॉन्सेप्ट है हम उसको वन बाय वन डिस्कस करेंगे। और आप लोग भी Revision कर लिए होंगे, जो भी पॉइंट्स आप लोगों का बच गया होगा उसको थोड़ा सा और एक बार मार्क कर लेंगे, ठीक है। तो let's start with the chapter number QUADRATIC EQUATION, जिसमें कि हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं, क्योंकि ये Video थोड़ा सा मैं बाहर में आ, बना रहा था तो थोड़ा सा नॉइज बाहर से भी आ रहा है, तो थोड़ा सा उसको आप लोग बैलेंस कर लेंगे। और जो भी मैं बता रहा हूँ वो वाला सारा पॉइंट्स को थोड़ा सा आ, देखेंगे पहले वन बाय वन क्या क्या हम बोल रहे हैं, और उसके थ्रू में जाएंगे और अच्छे से आपको सारा चैप्टर्स को रिवाइज करेंगे, ठीक है। तो starting from starting from the QUADRATIC EQUATION, क्या क्या पढ़ने वाले हम QUADRATIC EQUATION में। ये वाले चैप्टर में हम बेसिकली QUADRATIC EQUATION और उसका सोल्यूशंस के बारे में पढ़ने वाले हैं। QUADRATIC EQUATION, उसका solution, solution of the QUADRATIC EQUATION by using the factorization, then quadratic formula, then discriminant वाला कॉन्सेप्ट, ठीक है। तो ये सारा पार्ट है आप लोगों का यहाँ पे। तो अगर हम QUADRATIC EQUATION का बात करें तो इट इज़ एन इक्वेशन, उसका जनरल फॉर्मेट होता है x square plus b x plus c equal to zero, जिसको हम QUADRATIC EQUATION बोलते थे, जहाँ पे ए बी सी आर आपका रियल नंबर रहता था। यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल्स दिया गया है। Standard form of QUADRATIC EQUATION जो रहता है वो x square plus b x plus c equal to zero रहता है, to express a QUADRATIC EQUATION standard form. तो ये सब जितना भी लिखा गया है यहाँ पे सब कुछ आपका जो उसका स्टैंडर्ड फॉर्म रहता है QUADRATIC EQUATION को, उसके बारे में दिया गया है। क्योंकि ये सब्जेक्टिव एग्जाम है तो सारा कॉन्सेप्ट आपको ध्यान में रखना चाहिए। तो method of check whether a given equation is quadratic और नॉट, कैसे चेक करेंगे, तो आपको चेक करने के लिए पहले आपको इक्वेशन को ये स्टैंडर्ड फॉर्म में रखना पड़ेगा। अगर वो स्टैंडर्ड फॉर्म में आ रहा है QUADRATIC EQUATION, मतलब उसका डिग्री हमेशा 2 रहेगा, तो उसका डिग्री अगर 2 रह रहा है तो वो QUADRATIC EQUATION होगा। अगर डिग्री 1 या फिर 3 रह रहा है तो 1 में वो लीनियर हो जाएगा, 3 में वो क्यूबिक हो जाएगा। तो अगर उसका डिग्री कट जा रहा है, मतलब ए अगर 0 हो जा रहा है, ऑब्वियसली वो एक्स स्क्वायर भी 0 हो जाएगा। तो अगर एक्स स्क्वायर 0 होगा तो डिग्री आपका 2 से हट जा रहा है, तो आइदर वो 1 हो जाएगा या फिर 3 हो जाएगा या फिर 4 हो जाएगा। तो 1 3 4 वो अलग अलग उसका क्वाड्रेटिक मतलब कॉन्सेप्ट है, but quadratic to be a QUADRATIC EQUATION the degree must be equal to 2। तो वो बात का आपको ध्यान रखना है कि अगर कहीं पे बोला होगा कि justify whether it is a QUADRATIC EQUATION और नॉट, तो पहले आपको चेक करना है कि वो हमारा standard form a x square plus b x plus c के फॉर्मेट में है कि नहीं। अगर वो वो वाला फॉर्मेट में है देन ऑब्वियसली ये QUADRATIC EQUATION कहलाएगा, अगर नहीं है तो वो एक QUADRATIC EQUATION नहीं है। Solution of roots of a QUADRATIC EQUATION, तो मैंने आपको पहले से ही बोल के रखा है कि रूट्स बोला गया हो या फिर जीरोज बोला गया हो या फिर सॉल्यूशंस बोला गया हो, सारा का आपका कॉन्सेप्ट सेम ही है। We have to find out the value of x only, x का वैल्यू ही आपको निकालना रहता है। तो all the values of variable हुई सेटिस्फाई, मतलब जो सब वैल्यू वेरिएबल का जो सेटिस्फाई करेगा, मतलब बेसिकली वो सिंपल भाषा में बोलेगा कि एक्स का जो भी वैल्यू जो सेटिस्फाई करता है QUADRATIC EQUATION को, उसको हम उसका रूट, सोल्यूशंस या फिर जीरोज बोलते हैं।
तो अगर हम अल्फा एक रूट्स ले रहे हैं तो alpha must be satisfy the quadratic equation. अगर अल्फा एक, जैसे कि अगर एक QUADRATIC EQUATION लिखे जिसमें कि हम बोला गया कि फाइव इज ए रूट, तो obviously five must be satisfying the given QUADRATIC EQUATION। तो ये हमने पॉलिनोमियल चैप्टर में भी पढ़ा था। Method of check whether the given value is a solution. तो अगर मैंने बोला आपको five, five x square plus six x equal to zero और मैं बोला आपको एक्स इक्वल टू थ्री, ये QUADRATIC EQUATION सेटिस्फाई करने तो थ्री जब हम पुट करेंगे तो थ्री का स्क्वायर नाइन फोर, नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव प्लस सिक्स थ्री जा एटीन, तो ये कभी भी जीरो नहीं हो रहा। तो अगर ये जीरो नहीं हो रहा तो हम बोलेंगे कि x is the equal to three, ये उसका सोल्यूशन नहीं है। तो ऐसा करके आप चेक भी कर सकते हो, ठीक है। तो वो, अ, यहाँ पे केस वन केस टू बोला है, और write the equation in the form of P of x equal to zero, फिर उसको पुट करेंगे। अगर पी ऑफ अल्फा जीरो हुआ, मतलब वो, अ, अ, अगर वो जीरो दे रहा है आपको वैल्यू, तो वहाँ पे एक्स इक्वल टू अल्फा जो होगा वो solution of the given equation होगा। अगर नहीं होगा तो वो आपका सोल्यूशन नहीं होगा। Method of determining the unknown constant in QUADRATIC EQUATION when it the solution is root is not given. तो अननोन कांस्टेंट जब रहेगा तो उसको आप कैसे करेंगे वो भी बताया गया है। तो सारा का पीडीएफ में नीचे मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहाँ से डाउनलोड करके इसको थोड़ा सा रेक्टिफाई मतलब, उम, थोड़ा सा रिवीजन कर सकते हो। Solution of a QUADRATIC EQUATION by factorization. Factorization method आपको याद है। फैक्टराइजेशन मेथड में अगर वो a x square plus b x plus c के फॉर्मेट में दे रहा है तो आपको क्या करना है, इक्वल टू जीरो है तो प्रोडक्ट आपको क्या लेना है, ए सी लेना है आपका प्रोडक्ट, और सम आपको क्या लेना है, ये आपका सम हो जाएगा और ए सी आपका प्रोडक्ट हो जाएगा। ये सब कुछ आप, आपको मैंने बताया था पहले से ही। तो प्रोडक्ट आपको ऐसा दो ठो नंबर चूज करना है जिसका प्रोडक्ट ए सी होना चाहिए और सम बी होना चाहिए। तो ऐसे करके आप लोग फॉर्मूला को डिफाइन कर सकते हो, ठीक है ना। स्टेप वन स्टेप टू यहाँ पे स्टेप के अनुसार लिखा है, तो आप लोग अगर चाहो तो स्टेप्स को, स्टेप्स को गो थ्रू कर सकते हो। तो यहाँ पे ए सी इक्वल टू प्रोडक्ट होगा और, अ, बी होगा आपका P plus Q that is sum होगा। तो उसको डिफाइन करके ऐसा दो ठो नंबर चूज करेंगे, फिर वो उसमें डिफाइन करेंगे। Solution of the QUADRATIC EQUATION by quadratic formula. Quadratic formula सबसे इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। क्वाड्रेटिक, अम, अ, कोई भी सल-, कोई भी क्वाड्रेटिक अगर इक्वेशन दिया गया है तो ट्राई करना हमेशा आप उसको क्वाड्रेटिक फार्मूला ही सॉल्व करने के लिए, that will be more easier to solve the given, uh, QUADRATIC EQUATION। तो तीन मेथड उसका है उसका, एक होता है कंप्लीटिंग द स्क्वायर मेथड, एक होता है आपका, उम, फैक्टराइजेशन मेथड और एक होता है आपका, अ, क्वाड्रेटिक फार्मूला। तो मैं हमेशा सजेस्ट करूंगा आपको क्वाड्रेटिक फार्मूला यूज़ करने के लिए, क्योंकि उसमें करने से आपको जल्दी से वो आप उसको सॉल्व कर सकते हो, ठीक है ना। And the formula is given by minus b plus minus b square minus four a c divided by two a, और you can say b square minus four a c जो रहता है वो आपका डी में भी हम कंसिडर करते हैं, विच इज कॉल्ड डिस्क्रिमिनेंट, ठीक है। तो d equal to b square minus four a c is known as discriminant. तो this result is the quadratic formula और श्रीधराचार्य आचार्य श्रीधर आचार्य फार्मूला जो हम बोलते हैं वो निकाले थे, तो उनके नाम पे वो फार्मूला बनाया गया है। रिलेशनशिप बिटवीन अगर देखा जाए तो रिलेशनशिप में तीन, अ, नेचर ऑफ रूट्स था, when d is equal to zero, when d is greater than zero, when d is less than zero. तो जब d is equal to zero होगा तो वहाँ पे आपको टू इक्वल रूट्स मिलेगा, when d is greater than zero मिलेगा वहाँ पे आपको टू डिफरेंट रूट मिलेगा बट रियल मिलेगा, when d is less than zero आपको नो रियल रूट्स, मतलब वहाँ पे आपको रियल रूट्स नहीं मिलेगा, क्योंकि नेगेटिव का स्क्वायर रूट एक कॉम्प्लेक्स नंबर हो जाता है, जो कि हम क्लास इलेवन में पढ़ने वाले हैं।
तो उसको, उसके बारे में आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे आप ऐसे याद रख सकते हैं कि when d is equal to zero will get roots are equal and, uh, real, uh, when d is greater than 0 roots are real and distinct, मतलब different, and when d is less than 0 roots are imaginary और real number does not exist, मतलब real वहाँ पे नहीं मिलेगा आपको, वहाँ पे imaginary roots मिलेगा, ठीक है। बस इतना ही था नेचर ऑफ द रूट्स। ये आपका 4.4 से 4.3 से बिलोंग्स करता है। Method of determine the value of unknown quantity, some important points में आपको ध्यान रखना है। ये इंपॉर्टेंट फॉर्मूला जो भी है जो कि आप यूज़ करने वाले हो क्वाड्रेटिक में, बहुत ही इंपॉर्टेंट सा यहाँ पे पॉइंट्स दिया गया है, इसको थोड़ा ध्यान रखेंगे। थ्री कंजिक्यूटिव नंबर्स कहीं पे दिया होगा तो उसको x, x plus one, x plus two करके लेंगे। थ्री कंजिक्यूटिव इवन और ऑड नंबर जब दिया रहेगा तो two x, two x plus two, two x plus four या फिर two x plus one, two x plus three, two x plus five करके लेंगे। पाइथागोरस थ्योरम आपको पता है, hypotenuse square will be perpendicular square plus height square. Area of the triangle कहीं पे यूज करना रहेगा। Area of the right angle triangle half into base into perpendicular आपको यूज करना रहेगा। Area of the rectangle base into length into breadth, perimeter of the rectangle two into length into breadth, speed equal to distance by time. अगर टू डिजिट नंबर दिया गया है तो उसका जो जनरल फॉर्मेट होता है वो टेन एक्स प्लस वाई करके रखते हैं, अगर उसको रिवर्स करते हैं वो टेन वाई प्लस एक्स होगा। ये सारा कॉन्सेप्ट आपको ध्यान में रखना है क्योंकि ये कहीं ना कहीं आप लोग को वर्ड प्रॉब्लम्स के थ्रू दिया जाएगा और उसको आपको सॉल्व करना है। अपस्ट्रीम डाउनस्ट्रीम में अगर दिया रहेगा तो अपस्ट्रीम में हमेशा याद रखना, वाई अपस्ट्रीम जब जाएंगे तो वाई माइनस एक्स हो जाएगा, उसका स्पीड घट जाएगा क्योंकि हम अगेंस्ट द वाटर जा रहे हैं। और डाउनस्ट्रीम में जब जाएंगे तो वाई प्लस एक्स हो जाएगा क्योंकि वहाँ पे इंक्रीज हो जाएगा, मतलब वो, अ, अ, through the flow of water जा रहा है तो ऑब्वियसली वहाँ स्पीड बढ़ जाएगा। तो ये ध्यान में रखेंगे। अपस्ट्रीम कहीं पे दिया होगा तो वाई माइनस एक्स स्क्वायर को कंपेयर करेंगे वहाँ पे, where x is the speed of the boat and y is the, um, speed of in the still water, ठीक है। तो ऐसे करके आप लोग कर सकते हो। So this is all about your quadratic equation. I hope quadratic equation में जितना भी आप लोगों को क्वेश्चन आएगा आप लोग डेफिनेटली उसको बहुत ही अच्छे से डिफाइन कर सकते हो, ठीक है। इतना ही कॉन्सेप्ट है बेसिकली, बेसिक्स सा मैंने बता दिया और एडवांस में जो भी आपको करना है एनसीईआरटी अच्छे से आपको फॉलो करना है क्योंकि आपको पता है, मैंने आपको बार-बार बोल रहा हूँ कि एनसीईआरटी जो होता है वो सबसे बड़ा कॉन्सेप्ट होता है सीबीएसई के एग्जाम के लिए। तो एनसीईआरटी का जितना भी क्वेश्चन है उसको अच्छे से जाएंगे और जो भी कॉन्सेप्ट वाइज एग्जाम्पल्स या फिर एक्सरसाइज पार्ट है उसको अच्छे से उसको डिफाइन हम करेंगे, ठीक है ना। नेक्स्ट आते हैं हमारा सेकंड चैप्टर ऑफ, uh, हमारा Term-2 का, which is called ARITHMETIC PROGRESSION। इसमें हम क्या डिफाइन करने वाले हैं, in this chapter we can define the ARITHMETIC PROGRESSION AP, then nth term of ARITHMETIC PROGRESSION, sum of nth term and arithmetic mean. ये सब के बारे में हम डिफाइन करने में। ARITHMETIC PROGRESSION क्या होता है, एक ऐसा सीक्वेंस होता है जहाँ पे कि कॉमन डिफरेंस सबका सेम रहेगा। A two minus A one, second term minus first term, third term minus second term, fourth term minus third term, सबका, अ, जो डिफरेंस रहेगा वो सारे टर्म्स में, कंजिक्यूटिव टर्म्स में सेम आना चाहिए, तभी जाके हम क्या बोलेंगे उसको ARITHMETIC PROGRESSION बोलेंगे वो सीक्वेंस को, ठीक है। उसका जनरल फॉर्मेट होता है A, A plus D, A plus two D, A plus three D, ऐसे करके हम डिफाइन करते हैं। मेथड ऑफ, um, तो उसका जो nth टर्म को डिफाइन करने के लिए a, a plus d, a plus two d, a plus three d, ऐसे करके जब हम nth टर्म में जाएंगे that will become a plus n minus one into d. It is a formula for finding out a n, where a n is the last term और nth term, a is the first term, n is the number of terms and d is the common difference. मैं थोड़ा स्पीड में जा रहा हूँ क्योंकि सारा कुछ आपको पता है, बस आपको बस हल्का सा रिवाइज करना है, तो इसलिए बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। तो यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि nth टर्म मतलब एपी में आपको बेसिकली यही दो फार्मूला या फिर तीन चार फार्मूला से ही डील करना है। जब आपको nth टर्म पूछा होगा from the first, then the formula will be a n equal to a plus n minus one into d. But कहीं कहीं पे वो लास्ट टर्म से भी पूछा लेता है, तो लास्ट टर्म सपोज 1 2 3 4 बोला है एपी और उसको लास्ट टर्म से बोला है, तो हम एक मेथड में करते थे क्या ना, हम एपी को चेंज कर देते थे, 4 3 2 1 करते थे। तो यहाँ पे अगर डी आपका 1 होता तो यहाँ पे डी आपका माइनस वन होता, उसको उल्टा हो जाता था, ऐसे करके फिर निकालते थे। बट अगर डायरेक्टली फॉर्मूला के थ्रू जाएंगे तो there is a formula which is called L equal to a plus n minus one into d, ठीक है। तो वहाँ से भी आप डिफाइन कर सकते हो where L is the last term, ठीक है ना। तो nth term of the end of the AP, sorry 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 मैंने जो यहाँ पे बताया ए एन को हम एल भी लिखते हैं because a n is the last term, but n term of the end of the AP जब पूछा होगा by using directly that formula also you can find out L minus n minus one into d. तो L is the last term, n is the number of term, d is the common difference, ऐसे करके भी डायरेक्टली आप निकाल सकते हो, ठीक है ना। फिर अ, अगर नंबर ऑफ टर्म्स 3 बोला है तो वर्ड प्रॉब्लम जब देगा तो उसको हम 3 टर्म्स बोला है तो a minus d, a, a plus d करके ले सकते हैं। अगर 4 टर्म बोला है तो a minus three d, a minus d, a plus d, a plus three d ले सकते हैं। अगर 5 टर्म बोला है a minus two d, a minus d, a, a plus d, a plus two d. इन तो डिफरेंस क्या हो रहा है देखो, यहाँ पे कॉमन डिफरेंस आपका कितना रह रहा है, यहाँ पे कॉमन डिफरेंस डी रह रहा है, यहाँ पे टू डी रह रहा है, यहाँ पे डी रह रहा है। इसमें करने से क्या होगा ना, आपको बेनिफिट मिलेगा। जब हम मल्टीप्लाई करेंगे तो और प्लस करेंगे तो that will be cancel out, तो आपको डायरेक्टली ए का या फिर डी का वैल्यू मिल जाएगा। तो ये ट्रिक समझेंगे, वर्ड प्रॉब्लम से बहुत ही हेल्प करता है। सम ऑफ एन टर्म्स का वही सेम कॉन्सेप्ट है, this is the basic formula which is called S n equal to n by two whole into two a plus n minus one into d. उसको डिराइव करके हम क्या करते हैं, S n equal to n by two a plus a n. तो जहाँ पे फर्स्ट टर्म और लास्ट टर्म गिवन होगा तो वहाँ पे हम सेकंड फॉर्मूला यूज़ करेंगे, जहाँ पे नॉर्मल टर्म्स गिवन होगा वहाँ पे हम फर्स्ट फॉर्मूला यूज़ करेंगे, जहाँ पे कि n is the number of term, a is the first term, n is the number of term, d is the common difference and S n is the sum of first n term. Sum of first n term means अब if S five is given then sum of first 5 terms, ठीक है। तो ऐसे करके आपको याद रखना है। और you can also write S n equal to n by two whole into a plus L where a is the first term and L is the last term. तो जहाँ पे आपको दिख रहा है कि फर्स्ट टर्म और last term is given, then directly you can apply n by two whole into a plus L, तो that will be more effective to solve the respective question. Then arithmetic mean कहीं पे पूछा होगा, ये एक्चुअली इलेवंथ में है, तुम लोग का नहीं है, बट कभी कभी अगर पूछ लेता है तो दोनों टर्म, दोनों अगर टर्म है और उसका अरिथमेटिक मीन निकालना है तो दोनों को ऐड करेंगे, डिवाइडेड बाई 2 करेंगे, then will get the arithmetic mean. So that is all for your ARITHMETIC PROGRESSION also. So go through the NCERT bit by bit, सारा कॉन्सेप्ट NCERT का भी फोकस करेंगे, जितना भी प्रॉब्लम दिया गया NCERT से उसको अच्छे से डिफाइन करेंगे। NCERT का अगर ह-, हर एक प्रॉब्लम अगर आप लोग टेस्ट कर दे रहे हो तो एपी में कोई भी प्रॉब्लम नहीं हो सकता CBSE की तरफ से, ठीक है। तो।
That is all for your ARITHMETIC PROGRESSION also. I hope ये वाला भी पूरा अच्छे से आप लोगों को समझ में आ गया होगा। Then comes our third chapter of our series, uh, that is called CIRCLES, which is the chapter number 10 of your NCERT. तो च-, chapter number 10 जो CIRCLES है इसमें हम क्या डिफाइन करने वाले, बेसिकली हम ये तीन कॉन्सेप्ट के ऊपर डिफाइन करेंगे। फर्स्ट सर्कल क्या है, टेंजेंट ऑफ द सर्कल के बारे में, theorem related to tangent of the circle, ठीक है। तो सर्कल क्या होता है, कलेक्शन ऑफ पॉइंट्स रहता है जो कि एक फिक्स्ड पॉइंट से फिक्स्ड डिस्टेंस में रहते हैं, वो फिक्स्ड पॉइंट को सेंटर बोलते हैं, फिक्स्ड डिस्टेंस को रेडियस बोलते हैं। ये तो सारा कुछ आपको पता है, मैं और नहीं बोल रहा। Some important terms related to circle, chord जो एनी टू, uh, पॉइंट्स को ज्वाइन करने से सर्कमफेरेंस में कॉर्ड होता है, सेमी सर्कल आधा होता है, सर्कमफेरेंस पूरा होता है, आर्क होता है, कोई भी पार्ट अगर ले लेंगे तो उसको आर्क बोलते थे, छोटा पार्ट को माइनर आर्क, बड़ा आर्क को मेजर आर्क बोलते थे। ये सब आपको पता है। सेगमेंट नाइन क्लास में हम पढ़े। सेगमेंट मतलब अगर कॉर्ड को ज्वाइन करेंगे तो ये जो दो पार्ट बनता है उसको सेगमेंट बोलते हैं, बड़ा वाला पार्ट को मेजर सेगमेंट, छोटा वाला पार्ट को माइनर सेगमेंट। सेक्टर अगर देखेंगे तो एनी टू रेडियस को अगर ज्वाइन करेंगे जो दो पार्ट फॉर्म होता है वो छोटा वाला पार्ट को सेक्टर, माइनर सेक्टर, बड़ा को major sector. Some important legend related to circles में अगर देखेंगे तो ये पॉइंट्स में थोड़ा ध्यान रखेंगे। The perpendicular drawn from the centre of the circle to the chord bisect it, nine class का जो कॉन्सेप्ट है। Equal chords of the circle, equal distance from the centre of the circle, angle subtended by arc, जो एंगल, um, सेंटर में क्रिएट करता है वो इसका डबल होता है, सर्कमफेरेंस का डबल होता है, सब नाइन्थ का कॉन्सेप्ट है और कहीं ना कहीं ये यूज भी होने वाला है। Equal chords of the circle subtend equal angle at the centre of the circle, angle in the semi circle is 90 degree basically use होता है, angles in the same segment of the circle are equal, ये भी यूज होता है। Sum of any pair of opposite angles of a cyclic quadrilateral हमेशा 180 डिग्री होता है। If two circles intersect at two points then the line through the centre is perpendicular to the bisector of the common chord. सारा कुछ नाइन का थ्योरम है और कहीं ना कहीं प्रूविंग तो नहीं आएगा बट उसका यूजेस कहीं ना कहीं आप लोग को यूज करने मिलेगा, तो उसको थोड़ा ध्यान रखेंगे। Then comes tangent of the tangent to a circle. Tangent क्या होता है ना, एक लाइन होता है जो कि सर्कल को एक पॉइंट में टच करता है, उसको हम टेंजेंट बोलते हैं। तो there is only one tangent, there is only one tangent at the point of circle. एक पॉइंट में एक ही टेंजेंट हम ड्रॉ कर सकते हैं, एक पॉइंट में हम दूसरा टेंजेंट ड्रॉ नहीं कर सकते। A circle can have maximum two parallel tangent, दो मैक्सिमम पैरेलल टेंजेंट हो सकते हैं, ठीक है। लेंथ ऑफ द टेंजेंट को डिफाइन करने के लिए हमको क्या करना है, the length of the segment of the tangent between the given point and the point of contact is called the length of the tangent. ये आपको टेंजेंट लाइन है, यहाँ से यहाँ पे अगर डिफाइन करेंगे तो that is the length of the tangent, ठीक है। तो ए बी को डिफाइन करना है, distance of the exterior point, um, from the center का स्क्वायर माइनस रेडियस का square by using the Pythagoras theorem you can also find out. Number of tangents from a point on the circle. तो अगर if a point lies outside the circle then there will be how many tangents, there will be maximum two tangent. If point P on the circle तो वहाँ पे एक ही, ये तो ये बात ध्यान से याद रखेंगे कि अगर वो आउटसाइड ऑफ द सर्कल में कोई भी पॉइंट है वहाँ से दो मैक्सिमम टेंजेंट ड्रॉ कर सकते हैं, बट अगर पी पॉइंट, uh, सर्कल के ऊपर में है तो वहाँ पे मैक्सिमम हम वन ही टेंजेंट अप्लाई कर सकते हैं और ड्रॉ कर सकते हैं। If a point P lies inside the circle तो वहाँ पे आप नो टेंजेंट्स, क्योंकि इनसाइड द सर्कल है तो वहाँ पे अगर हम ड्रॉ करेंगे तो, uh, that will be a second to the circle, uh, ये टेंजेंट नहीं होगा। Theorem related to tangents of the circle, पहला थ्योरम, थ्योरम 10.1, 10.2 सबसे इंपॉर्टेंट है और वो आने लायक क्वेश्चन है और इसे बीएसई में ज़्यादा बार वही दो क्वेश्चन ही रिपीट करते हैं, डायरेक्ट क्वेश्चन इज देयर, तो उसको स्टेटमेंट को याद रखें, the tangent at any point on the circle is perpendicular to the radius through the point of contact. सारा प्रूविंग आपको करवाया गया है, प्रूविंग को ध्यान पे देखेंगे। और थ्योरम टेन, अ, टेन पॉइंट टू क्या बोलते हैं, perpendicular drawn from the end point to the radius of the tangent, uh, it, uh, वही उसका कन्वर्स था। The length of the two tangents from an external point to the circle are equal, मतलब अगर एक्सटर्नल पॉइंट से दो टेंजेंट हम ड्रॉ कर रहे हैं तो उनका लेंथ जो होता है इक्वल होता है। तो ये दो theorem ten point one and ten point two according to our NCERT, उसको बहुत ध्यान से देखें क्योंकि वो, वो आने का ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस आपका हो सकता है। और डायरेक्ट क्वेश्चन है, सीबीएसई में बार बार रिपीट करता है, ठीक है। Important results on related to tangents of the circle क्या होता है ना, if two circle touches internally और externally then the point of contact lies straight line through the, uh, two centre. ये भी नाइन्थ क्लास में कॉन्सेप्ट था कि अगर uh, if two circle touch internally और externally then the point of contact, अगर इंटरनली टच करे या फिर एक्सटर्नली टच करें तो उसका जो डायमीटर का, uh, मतलब, uh, the, then the point of contact lie, दो पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट हो जाए वो स्ट्रेट लाइन के ऊपर ही टू सेंटर के ज्वाइन करने से जो स्ट्रेट लाइन होगा उसके अं-, अंदर ही लाई करेगा। A pair of tangent drawn at two points on the circle are either parallel or they intersect, uh, outside of the circle. Either वो parallel हो गया या फिर कहीं पे intersect करेंगे। If two tangents drawn to the circle are parallel each other, then the line segment joining their point of contact is diameter of the circle. If two tangents are drawn to the circle of the external point, then they subtend obviously यहाँ पे equal angle form करेंगे, uh, subtend, uh, आपका center में equal angle form करेंगे, they are equally inclined to the, um, APQ हमारा APQ और A, A P, BPQ भी सेम हो जाएगा। The opposite sides of the quadrilateral of the circumference, ये सब कुछ आपका प्रूविंग पार्ट में है, ऑलरेडी एनसीईआरटी में सारा एक एक प्रूविंग में दिया है, तो वो प्रूविंग पार्ट को अच्छे से करेंगे। The opposite sides of the quadrilateral circumference circle subtend supplementary angle at the centre of the circle, ये डायरेक्टली क्वेश्चन है एनसीईआरटी का। तो ये सब थ्योरम्स को थोड़ा अच्छे से ध्यान रखेंगे CIRCLES का। और CIRCLES का मैं बोलूँगा तो ten point one, ten point two theorem अच्छे से करना है और उस रिलेटेड जितना भी कॉन्सेप्ट है बेसिक कॉन्सेप्ट सर्कल का उसको देखना है, और, um, एनसीईआरटी का जितना भी प्रॉब्लम है उसको वन बाई वन डिस्कस करना है, चाहे वो प्रूविंग हो चाहे वो नॉर्मल आपका सोल्यूशन पार्ट हो। तो उसको अगर अच्छे से कर लेंगे तो ऑब्वियसली सीबीएसई, अ, का अगर हम Term-2 का, अ, प्रिपरेशन करें तो बहुत अच्छे से आप लोग उसको इफेक्टिवली सॉल्व कर सकते हो। Then comes your construction, one of the easiest chapter for your class 10 mathematics, जिसमें कि मार्क नहीं कटना चाहिए। CONSTRUCTIONS में आप क्या पढ़ने वाला है, division of the line segment internally given ratio, construction of the tangent, uh, point that lies on it, construction of tangent circle from a point outside it, and construction of the tangent when, um, कुछ एंगल्स में दिया रहेगा तो उसका कंस्ट्रक्शन कैसे करेंगे। तो बेसिकली इतना टेंजेंट्स का कंस्ट्रक्शन और लाइन डिवीजन का कंस्ट्रक्शन के बारे में यहाँ पे आपका है। ट्रायंगल ट्रायंगल का जो कंस्ट्रक्शन है वो आपका डिलीट किया गया है। तो CONSTRUCTION 1 अगर हम वन बाई वन में बस बता दे रहा हूँ ऊपर ऊपर से, आप लोग उसको जस्टिफाई कर लेना, और अगर आपको स्टेप्स वगैरह देखना है तो डायरेक्टली लिंक में जाके डिस्क्रिप्शन से ये पीडीएफ डाउनलोड करके वहाँ से भी देख सकते हो। तो CONSTRUCTION में क्या है ना, division of a line segment internally in the given ratio, ये तो पहला सबसे बेस्ट और सबसे ईजिएस्ट तरीका है, अ, लाइन डिवीजन का, तो उसको ध्यान से देखेंगे।
तो करना क्या रहता है, आ, मैं पहले एक लाइन लेता हूँ, फिर एक एक्यूट एंगल बना के यहाँ पे लेता हूँ, फिर सपोज वहाँ पे four is to three ratio है तो पहले उसको ऐड कर देंगे तो will get seven number of point. तो पहले total seven number of points को आपको ड्रॉ करना है, इक्वी डिस्टेंस होना चाहिए। फिर लास्ट पॉइंट को, ये अगर ए है ये बी है तो लास्ट पॉइंट को बी के साथ ज्वाइन करना है। फिर अगर हमारा ratio four is to three है तो ए फोर को चूज करना है और ए फोर में इसको ये वाला लाइन को मतलब बी और ए सेवन को पैरेलल होते होने वाले लाइक एक पैरेलल ड्रॉ करना है। ड्रॉ करने के बाद जहाँ पे टच करेगा वो पॉइंट को सी दे देंगे तो A C is to B C जो हो जाएगा वो फोर इज टू थ्री हो जाएगा। तो दैट इज द कॉन्सेप्ट। सारा स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन आपको लिखा गया है, आप लोग आइदर ये वाला मेथड में कर सकते हो या फिर एनसीईआरटी में जैसे दिया गया है उसमें कर सकते हो। जस्टिफिकेशन आपका जरूरी नहीं है, जस्टिफिकेशन नहीं आएगा, बट समझने के लिए यहाँ पे जस्टिफिकेशन भी दिया गया है, सब कुछ आप लोग देख सकते हो, ठीक है ना। या फिर ऐसा भी कर सकते हो कि यहाँ पे ए बी लोगे, यहाँ पे फोर, यहाँ पे थ्री पॉइंट्स, इक्विडिस्टेंस होना चाहिए, यहाँ पे चार पॉइंट, यहाँ पे तीन पॉइंट, फिर लास्ट पॉइंट को ज्वाइन कर देना है, जहाँ पे टच करेगा वो आपका सी हो जाएगा। तो जो मेथड में आपको ईजी लगेगा वो मेथड में आप लोग कर सकते हो। एनसीईआरटी में दोनों ही मेथड अवेलेबल है, अगर आपको सिंगल वाला मेथड करना है तो कर सकते हैं, या सिंगल मतलब एक साइड में जो कर, किया था एक्यूट एंगल, या फिर यहाँ पे दो साइड में भी कर सकते हो। तो जो आपको हेल्पफुल रहेगा, जो आप समझ पा रहे हो स्टेप्स अच्छे से, उसको आप कर सकते हो। दो, लेकिन एक क्वेश्चन में दो बार मत करना, कोई भी एक सौ करना तो that will be more effective, ठीक है। सारा का कंस्ट्रक्शन का स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन यहाँ पे लिखा गया है। अगर आपको स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन में कंफ्यूजन है तो आप लोग इसको डाउनलोड करके यहाँ पे स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन को देख सकते हो, ठीक है। कंस्ट्रक्शन टू में क्या करेंगे, construction of the tangent circle that point lies on it. तो यहाँ पे अगर एक पॉइंट में सपोज एक सर्कल है और यहाँ पे कोई भी एक पॉइंट मैंने पी लिया और वहाँ पे एक आपको टेंजेंट ड्रॉ करना है, तो आपको क्या पता है टेंजेंट जो होता है वो रेडियस को नाइन्टी डिग्री होता है। तो यहाँ पे एक नाइन्टी डिग्री बना दो, इसको ड्रॉ कर दो, विल गेट द टेंजेंट, खत्म, ठीक है। तो इसका बहुत बड़ा कुछ नहीं है। यहाँ पे जैसे draw a circle of radius diameter A B equal to five, diameter दे फाइव तो रेडियस हो गया two point five, with the centre and draw a tangent the circle at from at eight और बी, तो ए और बी में आपको ड्रॉ करना है, तो बहुत इजीली आप लोग उसको कर सकते हो। Without using the centre of the circle अगर दिया है, ऐसा तो क्वेश्चन दिया गया नहीं है बट बार बार सीबीएसई रिपीट कर रहा है तो उसको थोड़ा अच्छे से देखेंगे। तो विदाउट अगर सेंटर नहीं दिया होगा तो उसको कैसे करेंगे, इसको ध्यान से देखेंगे। यहाँ पे सारा को स्टेप्स लिखा गया है, आप लोग थोड़ा स्टेप्स में गो थ्रू करेंगे। स्टेप्स वन में क्या है ना, पहले ये सर्कल को बना देंगे। स्टेप वन में draw a circle of given radius P, given radius and take a point P, random एक पॉइंट लेंगे, पहले एक रैंडम पॉइंट लेंगे पी, ठीक है, पहले एक रैंडम पॉइंट लेंगे पी। सेकंड में बोला है कि draw any arc P Q, any random arc एक पी क्यू ज्वाइन करेंगे। फिर थर्ड में बोला है take a point R on the इधर side of the major arc और माइनर आर्क, तो यहाँ पे आर कहीं पे एक रैंडम पॉइंट लेंगे और पी क्यू और पी आर को ज्वाइन कर देंगे। तो यहाँ पे जो एंगल फॉर्म है ये वाला एंगल यहाँ पे ज्वाइन करके इसको एक्सटेंड कर देंगे, will get the answer. On taking P Q as base construct Q P Y equal to P R Q, मतलब जो एंगल यहाँ पे बना है, ये वाला जो एंगल बना है इसको यहाँ पे बनाएंगे और इसको ड्रॉ कर देंगे, will get the respective figure. तो क्वेश्चन कैसे होगा, draw a circle of radius 6 centimetre, take a point P on it without using the centre of the circle, draw without using the centre of the circle वो बोल दिया होगा, ठीक है। तो उसको ऐसे फॉर्मेट में आपको करना है। कंस्ट्रक्शन 3 अगर देखेंगे तो construction of a tangent circle from a outside the circle, तो आउटसाइड द सर्कल ये आपका एनसीईआरटी में दिया गया है जैसे क्वेश्चन, और बार बार रिपीट भी करता है। तो एक जैसे दिया रहेगा, पहले क्या करना है, एक सर्कल बना देना है, फिर आउटसाइड जितना पॉइंट जितना डिस्टेंस में वहाँ पे एक पी पॉइंट लेना है, पी और ओ को ज्वाइन करके इसको परपेंडिकुलर बाइसेक्ट करना है, फिर वहाँ पे सेंटर लेके यहाँ पे एक, आ, सर्कल बनाना है, जो दो पॉइंट आपको मिला वो दोनों को पी के साथ ज्वाइन कर देना, will get the respective circle, ठीक है। तो, अ, क्वेश्चन कैसे रहता है, क्वेश्चन थोड़ा अगर ध्यान से देखेंगे तो क्वेश्चन देगा कि draw a circle of radius 3.5 centimetre from a point P, um, which is 6 centimetre from the centre of the circle, draw two tangents of the circle. तो बहुत ही सिंपल है, अगर मैं इसको थोड़ा सा बड़ा करूँ तो इसको क्या करेंगे, पहले सर्कल बना देंगे 3 सेंटीमीटर रेडियस का, ठीक है, 3 सेंटीमीटर रेडियस का सर्कल बना दिया, सॉरी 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 3.5 का रेडियस था ना, हाँ 3.5 का सर रेडियस है, तो 3.5 का सर्कल बना दिए। फिर 3.5 से 6 सेंटीमीटर जहाँ पे टच होगा वहाँ पे पी, अ, करेंगे, ओपी को ज्वाइन कर देंगे, उसको बाइसेक्ट करेंगे, वहाँ पे मिड पॉइंट मिलेगा, उसको लेके एक सर्कल बना देंगे जहाँ पे टच करें। अच्छा यहाँ पे ये वाला हमारा सर्कल था, सॉरी मैं यहाँ पे गलती कर दिया, ये वाला हमारा सर्कल था, ये सेंटर था, सेंटर से पी 6 सेंटीमीटर दूरी में करेंगे, ओपी को बाइसेक्ट करेंगे, यहाँ पे एक पॉइंट मिलेगा, इसको, अ, सेंटर लेके यहाँ पे एक सर्कल ड्रॉ कर देंगे। वो बड़ा सर्कल को जहाँ पे टच किया, सपोज ए और बी पॉइंट में टच कर रहा है, तो ए, ए और बी पॉइंट को किसके साथ ज्वाइन कर देंगे, पी और पी बी के साथ ज्वाइन कर देंगे, and P and P B are our required tangents. तो इन दिस वे आप लोग ऐसे करके भी कर सकते हो, ठीक है। तो ऐसे करके आप लोग कर सकते हो, बहुत ही सिंपल सा कॉन्सेप्ट है। यहाँ पे सारा कुछ स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन दिया गया है। और एक फोर्थ, uh, कंस्ट्रक्शन क्या है, construction of the tangent to a circle when the angle between them is given. Angle between them अगर गिवन होगा तो जैसे कि डायरेक्टली मैं एक एग्जांपल के थ्रू जाता हूँ, जैसे कि बोला है draw the pair of tangent to a circle radius 4 centimetre which is inclined to each other at the angle 30 degree. मतलब उसका, मतलब ये वाला एंगल इंक्लाइंड एट 30 डिग्री, तो ऑब्वियसली बच्चों देखो अगर ये इंक्लाइंड 30 डिग्री हो रहा है तो ये तो 90 है, ये तो 90 है, as, uh, the radius, uh, making 90 degree of the tangent, तो ऑब्वियसली वो 90 है 90 180 हो गया, तो ये दोनों मिले के 180 होगा। तो ये अगर ऑलरेडी 30 दे दिया तो ऑब्वियसली ये 150 हो जाएगा। तो पहले आपको क्या करना है, पहले एक डायमीटर लेना है, रैंडम डायमीटर, यहाँ पे 150 डिग्री बनाना है, तो 150 डायरेक्टली ना बना के उसका अपोजिट में 30 डिग्री बना देना, तो ये ऑटोमेटिकली 150 हो गया। अभी 150 जहाँ पे हुआ, यहाँ पे पी क्यू पॉइंट आपको मिल गया, यहाँ पे 90, यहाँ पे 90 बना दो, ऑब्वियसली जहाँ पे टच करेगा वहाँ पे 30 डिग्री ही बनाएगा। So that is the concept, समझ में आया? और एक बार बता रहा हूँ, ये एक इंपॉर्टेंट सा कॉन्सेप्ट है। पी क्यू पहले ज्वाइन कर दिए क्योंकि आपको 150 डिग्री बनाना है, क्योंकि यहाँ पे 150 बनाना है तो ये 30 हो जाएगा ऑटोमेटिकली। तो 150 बनाने के लिए मैंने उसका अपोजिट साइड में 30 बना दिया, तो अगर ये 30 बन गया तो ऑटोमेटिकली ये 150 बन गया। 150 बनने से वो पी में यहाँ पे एक पी पॉइंट में टच करे, यहाँ पे आर पॉइंट में टच करे, पी में 90 आर में 90, क्योंकि वो टेंजेंट है, तो जहाँ पे टच करेगा वो ऑटोमेटिकली अगर 150 हुआ ही है तो ऑटोमेटिकली वो 30 डिग्री हो जाएगा। सो इन दिस वे We can draw the respective, uh, figures of, uh, tangents, ठीक है। तो जहाँ पे कि वो एंगल इंक्लाइंड वाला दिया रहेगा तो उसको बहुत आसानी से आप लोग कर सकते हो। यहाँ पे स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन दिया गया है, अगर आप लोगों को स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन जाना है, क्योंकि सब्जेक्टिव एग्जाम है, then you must write the steps of construction also, so that, uh, जो भी टीचर इवेलुएट करेंगे उनको ज़्यादा परेशानी नहीं होगा। क्योंकि अगर आपका, uh, क्वेश्चन में दिया हो या जैसे कि ये वाला क्वेश्चन में दिया गया नहीं है, जैसे कि यहाँ पे लिखा है draw a pair of tangent, uh, to a circle of radius which inclined, तो यहाँ पे कहीं पे लिखा है क्या कि write the steps of construction, but you must write the steps of construction, क्योंकि सब्जेक्टिव है। अगर आप लोग स्टेप्स ऑफ कंस्ट्रक्शन नहीं लिख रहे हो तो कहीं ना कहीं आप लोग का मार्क कैंसिल होने का, कटने का ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस है, ठीक है। So that's all for your the concept. Then comes your, um, the fifth chapter which is called your APPLICATION OF TRIGONOMETRY. APPLICATION OF TRIGONOMETRY में बेसिकली आपको क्या पढ़ना है in this chapter, line of sight, horizontal line, angle of elevation, angle of depression. इसमें कॉन्सेप्ट ज़्यादा नहीं है, बट कॉन्सेप्ट को यूज़ करने वाला ट्रिगोनोमेट्री बहुत ज़्यादा है। लाइन ऑफ साइट क्या होता है, यहाँ पे अगर हम फिगर के थ्रू देखेंगे तो ये होता है आपका लाइन ऑफ साइट, जहाँ से हम देख रहे हैं, ऑब्जर्व कर रहे हैं, ये उसको पैरेलली जो ग्राउंड के साथ दो पैरेलल रहते हैं उसको हॉरिजॉन्टल लाइन, और, अ, ऊपर अगर हम देखेंगे, अगर ध्यान से देखो, ये एक पॉइंट है, ये उसका हॉरिजॉन्टल लाइन है, और यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट है, यहाँ पे एक ऑब्जेक्ट है, तो ऑब्जर्विंग पॉइंट है, ये लाइन ऑफ साइट, ये लाइन ऑफ साइट है, और यहाँ पे लाइन ऑफ साइट ये है सपोज नीचे में, तो ये जो ऊपर वाला एंगल है इसको हम एंगल ऑफ एलिवेशन बोलेंगे, और नीचे वाला एंगल को हम एंगल ऑफ डिप्रेशन बोलेंगे, ठीक है। Angle of elevation and angle of depression बोलते हैं। तो उसको, अ, एंगल ऑफ, यहाँ पे दोनों देखो, यहाँ पे अगर एंगल ऊपर वाला को देख रहे हैं तो एंगल ऑफ एलिवेशन, अगर नीचे को मैं देख रहे हैं तो angle of depression. So that is the concept of elevation and depression. Some important points में अगर आएंगे तो एंगल ऑफ डिप्रेशन जितना होगा वहाँ पे नीचे वाला ये वाला एंगल भी इक्वल हो जाएगा, क्योंकि when two lines are parallel then their alternate interior angle is equal. तो ये अगर 30 डिग्री हुआ, मान लो यहाँ पे एंगल ऑफ डिप्रेशन 30 डिग्री दिया है, तो ये वाला एंगल भी 30 डिग्री ऑटोमेटिकल हो जाएगा, क्योंकि they are alternate interior angle, ठीक है। सो ये पॉइंट्स को थोड़ा ध्यान देंगे। The angle of elevation and depression are always acute angles. If the observer moves towards the perpendicular line the angle of elevation increases. जितना हम पास जाएंगे उसका एंगल ऑफ एलिवेशन बढ़ेगा। And if the observer moving away from the perpendicular to the tower of the building and the angle of elevation, अगर वो वो पास पास जाएगा तो उसका एंगल ऑफ एलिवेशन बढ़ेगा, अगर वो दूर दूर जाएगा तो उसका ऑब्वियसली एंगल ऑफ डिप्रेशन घटेगा, एलिवेशन घटेगा। If the height of the tower is double then the distance between observer and the foot of the tower is also double, then the angle of elevation remains the same. If the angle of elevation of the sun above the tower decreases then the length of the shadow of the tower increases. तो ये सारा पॉइंट्स थोड़ा सा, अ, जस्टिफाई करेंगे ताकि वो आप लोगों को हेल्प करेगा कहीं ना कहीं वर्ड प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए। तो यहाँ पे मैं बोलूँगा, अम, APPLICATION OF TRIGONOMETRY में क्या है कि आप लोगों का कॉन्सेप्ट पूरा एनसीईआरटी को बेस कर रहा है, तो एनसीईआरटी को अच्छे से गो थ्रू करेंगे। एनसीईआरटी अगर आपका क्लियर है, एनसीईआरटी का सारा प्रॉब्लम्स आप लोगों ने करके रखा है, तो एनसीईआरटी में जितना भी प्रॉब्लम दिया है 15 या 16 क्वेश्चन सारा कुछ अलग-अलग टाइप का है। तो अगर आप एनसीईआरटी को अच्छे से कर रहे हो तो ऑटोमेटिकली आप लोगों का सारा टाइप का क्वेश्चन आप सॉल्व कर दोगे। बाकी रेफरेंस बुक से अगर, अगर कर सके हो तो अच्छी बात है, बट ज़्यादा से ज़्यादा एनसीईआरटी एग्जाम्पल और, उम, एक्सरसाइज के फोकस करेंगे।
एग्जाम्पल में आई थिंक पाँच या छः है और एक्सरसाइज में पंद्रह या सोलह, तो वैसे अगर बीस बाईस तो कर लिए तो ऑटोमेटिकली आप लोग का ट्रिगोनोमेट्री वाला चैप्टर भी हो जाएगा। और ट्रिगोनोमेट्री का आपका ट्रिगोनोमेट्री टेबल आपको याद रखना है, आ, क्योंकि कहीं पे टेन थर्टी, कहीं पे टेन फिफ्टीन, कहीं पे साइन थर्टी यूज हो रहा होगा, उसको थोड़ा सा ध्यान में रखना है, ठीक है। Then SURFACE AREA VOLUME, SURFACE AREA VOLUME में बेसिकली आपको फॉर्मूला के, फॉर्मूला के ऊपर ध्यान रखना है। सॉलिड फिगर्स के बारे में आपको पता है, क्योंकि हम टेंथ क्लास में हैं तो यहाँ पे आपको कंबाइंड फिगर का SURFACE AREA, कंबाइंड फिगर का वॉल्यूम, कंबाइंड फिगर एक अगर एक सरफेस से और एक सरफेस को चेंज हो रहा है तो उसका वॉल्यूम क्या होगा, उसी के ऊपर में दिया है। SURFACE AREA VOLUME के ऊपर हम पढ़ रहे हैं, तो पहले अगर हम क्यूबॉइड का देखेंगे, ए वन बाई वन यहाँ पे सारा कुछ फॉर्मूला चार्ट भी बना दिया है, तो that will be more effective, आप लोगों को लर्न करने में भी आसानी हो जाएगा। Total SURFACE AREA of the cuboid will be given by two into L B plus B H plus H L, lateral SURFACE AREA will be given by two L B whole into H. Diagonal of the cuboid ज़्यादातर पूछता नहीं है, बट वो ये याद रखेंगे कि L square plus B square plus S square का root over, L is for length, B is for breadth and H is for height. Volume of the cuboid will be given by L into B into H, ऐसे करके आप लोग याद रख सकते हो। क्यूब का अगर देखेंगे तो cube is a special type of, जहाँ पे कि सारा साइड सेम रहता है, तो वहाँ पे लेंथ ब्रेड्थ हाइट सब कुछ ए यूनिट लेते हैं, लेट दैट बी ए, सब कुछ सेम रहता है। तो total SURFACE AREA will be given by six A square, lateral SURFACE AREA will be, lateral SURFACE AREA मतलब फोर वॉल्स को बोलते हैं, that will be given by four A square, diagonal of the cube root three A, volume of the cube that is A cube, ठीक है। अगर हम राइट सर्कुलर सिलेंडर का बात करें तो राइट सर्कुलर सिलेंडर में अगर ये आपका रेडियस, बेस का रेडियस है, ये आपका हाइट है, तो curved SURFACE AREA will be given by two pi R H, that is circumference of the base into height. Total SURFACE AREA will be given by C S A plus upper circle plus नीचे वाला circle, so that will be given by two pi R H plus two pi R square. अगर हम टू पाई आर को कॉमन लेंगे it will become H plus R. तो हमेशा मैं याद बच्चों को बोलता हूँ ऐसे ही याद रखने के लिए, ताकि एग्जाम में आप लोगों को ज़्यादा से ज़्यादा याद आ जाएगा। कभी आप रट्टा मार के गए होंगे two pi R, two pi R whole into H plus R, वहाँ पे एच के जगह आर लिख दिए तो कहानी खत्म हो जाएगा, ठीक है ना। तो ध्यान से रखेंगे, ऐसा नहीं कि याद रखने से गलत है, बट ऐसे में याद रख के इसको सॉल्व करने के टाइम यूज़ करेंगे तो that will be more effective. मैं इफेक्टिवनेस का बात कर रहा हूँ, ठीक है ना। Volume of the cylinder will be given by area of the base into height, which will be given by pi r square whole into h. So the volume of the cylinder, right circular cylinder will be pi r square h. Right circular hollow cylinder का भी कभी कभी पूछ लेता है, तो उसको ध्यान में रखेंगे। तो राइट सर्कुलर होलो सिलेंडर का जो कर्व SURFACE AREA होता है तो C S of the cylinder plus C S of the inner cylinder, तो two pi R H plus two pi R H, तो two pi whole into R plus R, capital R for the radius of the bigger cylinder, small R is for the radius of the smaller cylinder. Total SURFACE AREA will be given by C S of the hollow cylinder plus area of the both ends. Both end मतलब वो रिंग फॉर्मेट करता है, तो two pi R plus R whole into H plus two pi R square, मतलब ऊपर वाला जो रिंग दिखेगा ऐसा कुछ दिखेगा, तो that will be given by two pi capital R square minus two pi small R square, क्योंकि वो रिंग फॉर्मेट कर रहा है। तो यहाँ से अगर मैं टू पाई कॉमन लूँ it will become capital R square minus small R square. So in this way आप लोग ऐसा भी करके याद रख सकते हो। तो इसको सॉल्व करने से जितना भी निकलेगा वो ज़्यादातर होलो सिलेंडर पूछता नहीं है, बट कभी कभी पूछ लेगा तो आप लोगों को ऐसा करना है।
The total surface area which will be given by 2 pi r h whole into 2 pi r square minus r square. Volume of the hollow cylinder, volume of the outer cylinder minus volume of the inner cylinder, ये तो आपको पता ही होगा। तो volume of the outer cylinder will be given by pi capital R square h minus pi small r square h. तो अगर पाई कॉमन ले रहे हैं तो pi into r square minus r square whole into h cubic units, ठीक है। तो क्यूब यूनिट्स देना मत भूलना। फिर स्पीयर का आएंगे, स्पीयर का तो एक ही सरफेस रहता है, which will be given by 4 pi r square and volume will be given by 4 by 3 pi r cube. Spherical shell अगर दिया रहेगा तो उसका outer surface pi 4 pi r square, inner surface 4 pi r square, volume of the hollow sphere will be given by, hollow sphere जब होता है तो बिगर सिलेंडर से स्मॉल, बिगर स्पीयर से स्मॉलर स्पीयर को माइनस कर देंगे, which will be given by four, four by three pi capital R cube minus four by three pi small r cube. तो फोर बाई थ्री पाई अगर हम कॉमन ले रहे हैं, will get four by three pi capital R cube minus small r cube. So I hope ये भी कॉन्सेप्ट आपका क्लियर है। देन हेमिस्फीयर का अगर बात करेंगे तो हेमिस्फीयर, अ, स्फीयर का आधा होता है, तो कर्व्ड SURFACE AREA उसका आधा हो जाएगा 2 pi r square, but total SURFACE AREA में 2 pi r square plus pi r square, क्योंकि ऊपर वाला सरफेस तो आ जाएगा, तो that will become 3 pi r square, ठीक है ना। और वॉल्यूम ऑफ द हेमिस्फीयर जैसे स्फीयर का होता है 4 बाई 3 पाई आर क्यूब, तो आपका हेमिस्फीयर का हो जाएगा 2 बाई 3 पाई आर क्यूब, ठीक है ना। राइट सर्कुलर कोन का अगर बात करेंगे तो एल होता है उसका slant height, which will be given by r square plus h square का root over. Curve SURFACE AREA होता है पाई आर एल, याद है total SURFACE AREA pi r l plus pi r square, क्योंकि पाई आर एल उसका कर्व SURFACE AREA होता है और पाई आर स्क्वायर उसका नीचे वाला सरफेस होता है, तो ऐड करने से pi r l plus pi r square, ऐसे याद रखेंगे तो that will be more effective. उसके बाद अगर आपको रिवीजन मतलब कैलकुलेशन करना है तो पाई आर को कॉमन ले लो, whole into L plus R हो जाएगा। Volume of the cube will be, uh, cone will be given by 1 by 3 pi r square whole into h. तो combination of the two solids जब रहेगा तो वहाँ पे जब आपका टोटल SURFACE AREA वगैरह निकालना रहेगा तो आपको क्या करना है, हमेशा याद रखना SURFACE AREA थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जा रहा है। तो जब भी आपको याद रखना है तो आपको एक, मैंने आपको हमेशा बोला है कि जब भी आप ऐसे टाइप का क्वेश्चन को SURFACE AREA निकालने, निकालने बोला होगा तो आपको खुद को एक पेंटर बनना है, पेंट करना है आपको। तो जितना पार्ट आपको विजिबल हो रहा है, जितना पार्ट आपको विजिबल हो रहा है उतना पार्ट को आपको टोटल SURFACE AREA में काउंट करना है। तो यहाँ पे SURFACE AREA of the combined figure, अगर यहाँ पे इसको मैं ज्वाइन कर दूँ तो ऑब्वियसली ये जो बीच वाला हिस्सा आपको नहीं दिखेगा, तो विजिबल कौन होगा, C S of the cone plus C S of the hemisphere. तो C S of the cone plus C S of the hemisphere, और वॉल्यूम के केस में volume of the cone plus volume of the hemisphere, ठीक है। ऐसा कुछ एक कोन दिया गया है, यहाँ पे एक सिलेंडर दिया गया है, यहाँ पे एक हेमिस्फीयर है, तो C S of the cone plus C S of the cylinder plus C S of the hemisphere, ऐसा करके आप लोग कर सकते हो। कभी कभी क्या करते हैं, वॉल्यूम के केस में तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, बट कहीं कहीं भी दिया रहता है सिलेंडर दिया रहेगा, सिलेंडर के अंदर एक कोनिकल कैविटी चला गया होगा। वॉल्यूम के केस में करेंगे क्या ना, volume of the cylinder minus volume of the cone. But SURFACE AREA के केस में क्या करेंगे यहाँ पे कि SURFACE AREA में आपको कितना पार्ट दिख रहा है, C S A of the cylinder दिख रहा है, area of the base circle दिख रहा है, और आपको इसके अंदर वाला पार्ट, अंदर वाला पार्ट भी आपको विजिबल हो रहा है। उसको बच्चे क्या करते हैं ना, हमेशा माइनस करते हैं, बट उसको माइनस नहीं करना है क्योंकि वो विजिबल हो रहा है, तो उसको भी आपको ऐड करके रखना है। तो नीचे जो अंदर वाला पार्ट है वो C S A of the cone है, तो उसको ऐड करना है। तो टोटल SURFACE AREA भी बेस सर्कल का area plus curved SURFACE AREA of the cylinder plus curved SURFACE AREA of the cone. तो इन दिस वे आप लोग कंबाइंड फिगर का वॉल्यूम या फिर, अ, SURFACE AREA निकाल सकते हो। फिर conversion of solid to one shape to another shape हमेशा याद रखना, वॉल्यूम ऑफ पहला फिगर first figure is always equal to volume of second figure. अगर एक, अ, स्पीयर दिया गया है उसको छोटा चार स्पीयर में डिवाइड कर रहे हैं तो वॉल्यूम ऑफ द बड़ा स्पीयर जितना होगा वॉल्यूम ऑफ द चार छोटा स्पीयर भी उतना ही होगा। अगर मैं एक, अम, कोन है, बड़ा कोन है और उसको मैं छोटा-छोटा दो क्यूब में डिवाइड कर दूँ तो volume of the cone after melt before melting will be equal to volume of the two square after melting. तो ऐसा करके आप लोगों को करना है। Important result for formula, volume of solid to be converted equal to total volume of the solid into which it is given to be converted. मतलब अगर हम, अ, number of solid of given shape in which, मतलब, अ, वो बोला है कि टोटल वॉल्यूम, यहाँ पे टोटल वॉल्यूम दिया रहेगा और वहाँ पे कुछ छोटा-छोटा जैसे, अ, जो स्फेरिकल शेप दिया होगा इसका वॉल्यूम आपको निकालना है। तो वो पूछा है नंबर ऑफ कितना यहाँ पे होगा, तो ऑब्वियसली इसका वॉल्यूम डिवाइडेड बाय इसका वॉल्यूम कर देंगे, will get the number of कितना, मतलब समझ में आ रहा है ना। यहाँ पे एक बड़ा सा स्पीयर है, हम छोटा-छोटा दस ठो स्पीयर, मतलब कुछ स्पीयर, कितना स्पीयर है मुझे नहीं पता, बट कुछ स्पीयर है। तो जब मुझे वो बोला होगा नंबर ऑफ कितना स्पीयर है छोटा-छोटा जो कि यहाँ पे पूरा मेल्ट होकर रह जाएगा, तो मैं क्या करूँगा, वॉल्यूम ऑफ द बड़ा sphere divided by, um, volume of the this sphere, total number of volume of this sphere, तो डिवाइड कर देंगे तो obviously will get the number of volume, मतलब नंबर ऑफ स्पीयर्स हमको मिल जाएगा। तो वही लिखा है volume of the solid to be converted divided by volume of the cone converted solid. So that's all for your surface area volume concept also. तो in this way SURFACE AREA VOLUME का बेसिकली आप लोगों को फॉर्मूला के ऊपर ज़्यादा ध्यान देना है। अगर आपका फॉर्मूला अच्छे से याद रह गया है और उसको इंप्लीमेंट कैसे कर रहे हो उसको याद है, SURFACE AREA को थोड़ा देखना है, SURFACE AREA और वॉल्यूम वाला पार्ट, अ, जस्ट जितना भी कंबाइंड फिगर हुआ उसको वॉल्यूम को बस ऐड कर देना है। बस SURFACE AREA के केस में आपको देखना है कि कहाँ से किसको माइनस कर रहे हो, कहाँ से किसको ऐड कर रहे हैं। तो that's for all for your SURFACE AREA also. Last chapter left, that is STATISTICS. Basically STATISTICS में आपको क्या देखना है, STATISTICS में बेसिकली आपको क्या करना है ना, mean of the group data, mode of the group data and median of the group data के ऊपर देखना है। और मीन का दो कॉन्सेप्ट था, वन इज डायरेक्ट मेथड, एक डायरेक्ट मेथड होता है और एक एज्यूम्ड मीन मेथड होता है, और मीडियन और मोड का सेम कॉन्सेप्ट होता है। तो अगर हम मीन का बात करेंगे, so mean will be given by summation of F I X I divided by summation F I, which, uh, हम कंटिन्यूस डाटा का बात कर रहे हैं। पहले होता है डायरेक्ट मेथड। डायरेक्ट मेथड जो होता है that will be given by mean equal to summation of F I X I divided by summation F I, जहाँ पे कि F I is the frequency, X I is the observation and divided by F summation of F I means total number of observation. मतलब ऐसे बोल सकते हैं sum of the product of the frequency of the observation divided by total number of observation. Assume mean में क्या करना है, what is what is the formula, mean equal to A plus summation of F I D I by summation of F I, जहाँ पे डी आई क्या होता है ना, एक्स आई माइनस ए होता है। तो एक्स आई माइनस ए में पहले आपको एक ए चूज करना होता है, ऑब्जर्वेशन से ट्राई करना मिडिल वाला वैल्यू लेने का, तो आपको रिजल्ट थोड़ा ज़्यादा क्विकली निकाल सकता है, तो उसमें प्रोडक्ट करना ज़्यादा इफेक्टिव हो जाएगा। तो एज्यूम मीन में जो जब हमारा आप डायरेक्ट मीन कर रहे हो वहाँ पे बड़ा बड़ा नंबर्स के लिए बहुत बड़ा हो जाएगा, बट एज्यूम मीन के मेथड में अगर हम करेंगे उसको तो बहुत छोटा में और बहुत ईजिली इफेक्टिवली हम उसको सॉल्व कर सकते हैं। तो इसलिए अगर कहीं पे लिखा है फाइंड द मीन, तो you can apply either direct method और you can apply the assume mean method. But अगर कहीं पे मेंशन हुआ है कि find the mean by using the assume mean method, then you have to use the assume mean method, वहाँ पे आप कुछ नहीं कर सकते हैं, ठीक है ना। अगर आपका आंसर सही भी है डायरेक्ट मेथड में तो आपको मार्क नहीं मिलेगा क्योंकि वहाँ पे एज्यूम मीन मेथड आपको बोला गया था।
आ गया समझ में? मोड का क्या कॉन्सेप्ट है, अगर नॉर्मल जब हम अनग्रुप डाटा लेते थे तो सबसे बड़ा जिसका ज़्यादा फ्रीक्वेंसी रहता था उसको मोड बोलते थे। मॉडल क्लास में क्या बोलेंगे, मॉडल क्लास पहले समझते हैं। मोड निकालने के लिए उसका फॉर्मूला जो होता है, मोड का फॉर्मूला तो आपको याद होगा। मोड का फॉर्मूला जो है that will be given by mode will be L plus f1 minus f0 divided by 2f1 minus f0 minus f2 whole into h, where L is the lower limit, the lower limit of the modal class, f1 is the frequency of the modal class, f0 is the pre previous frequency, f2 is the next frequency and h is the class size. तो मॉडल क्लास क्या होता है, अगर यहाँ पे कुछ क्लास दिया है जैसे 0 से 10, 10 से 20, 20 से 30, 30 टू 40, 40 टू 50, 50, तो सबसे मैक्सिमम फ्रीक्वेंसी कौन सा है, 22। तो the class having maximum frequency is called modal class. तो यहाँ पे मॉडल क्लास कितना हो जाएगा, फिर 40 टू 50 हो जाएगा। तो यहाँ पे 40 इज द एल हो जाएगा, हो जाएगा। फिर फ्रीक्वेंसी एफ वन मतलब उसी का फ्रीक्वेंसी, मतलब 22 is F one, the next frequency will be 8 which is F two and 20 is F zero, और एल इज लोअर लिमिट मिल गया, H is the class size, four fifty minus forty कर देंगे तो 10 मिल जाएगा, सब कुछ मिल जाएगा। After getting all the values just put the value and will get the answer. Is that clear? तो यहाँ पे सब कुछ लिखा भी है, मैंने तो बता दिया, फिर भी यहाँ पे लिखा लिखा है, आप लोगों को अगर समझना है तो यहाँ पे लिख देना। Lower limit of the modal class is the class size, frequency of the modal class F one, F zero is the frequency of the class preceding the modal class, previous frequency, and F two is the frequency of the class succeeding the modal class, that means next frequency. फिर मीडियन का अगर बात करेंगे तो मीडियन का अगर हम नॉर्मल अगर हम अनग्रुप डाटा में देखते थे तो जब ऑड होता तो N plus one by two observation लेते थे, जब इवन होता था तो N by two plus N by two plus one divided by two term निकालते थे, half into N by two term plus N by two plus one term. ये अनग्रुप डाटा के लिए था, इवन और ऑड के लिए। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी पहले समझते हैं। क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी में क्या होता है ना, अगर ये मार्क्स है और नंबर ऑफ स्टूडेंट है तो ये पहले 5 होगा, तो 5 को फिर 7 में ऐड करेंगे तो 12, फिर 12 प्लस 4 16, देन 16 प्लस 2, ऐसे करके आप क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी मतलब ऐड करते हुए रहते हैं। लेस देन वाला ऐसे दिया रहेगा लेस देन 10, तो लेस देन 10 अगर 5 है, फिर लेस देन 20 कितना होगा, 5 प्लस 7 12, लेस देन 30 12 प्लस 4 16, ऐसा करके आप लोग को लेस देन मोर देन जब रहता है तो ये वाला जो नंबर्स होता है वो आपका बेसिकली क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी देता है, वहाँ से आपको फ्रीक्वेंसी निकालना रहता है। नॉर्मली जब ऐसा वाला क्वेश्चन देगा तो ये आपका फ्रीक्वेंसी होता है, यहाँ पे आपको क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी निकालना रहता है, बट मोर देन और लेस देन या फिर बिलो इतना दिया रहता है, तो ये जब रहता है ये सब क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी होता है, वहाँ से आपको फ्रीक्वेंसी को निकालना रहता है, आफ्टर सब्ट्रैक्टिंग करके सब्ट्रैक्ट करके आपको निकालना रहता है। जैसे मोर देन लिखा है 58, तो मोर देन 58 अगर लिखा है तो यहाँ पे क्या करना है, सब्ट्रैक्ट करना है, 58 पहले होगा 53, 46, 42, लाइक दैट, ठीक है, ऐसे करके आपको करना है। तो median of the discrete data जब हम निकालना रहता है तो उसका ये तो रहता है, तो उसका फॉर्मूला क्या होता है, that is the formula, that is one and only formula which will be given by median equal to L plus N by two minus C F whole divided by H whole into H. तो L is the lower limit of the median class, N is the number of sum of the frequency, C F is the cumulative frequency but class preceding the cumulative frequency, मतलब प्रीवियस क्लास का क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी, इसमें ध्यान रखना है। H F is the frequency of the median class, F जो लेना है वो खुद का फ्रीक्वेंसी लेना है, बट सी एफ जो लेना है वो पिछले वाला का क्यूमुलेटिव फ्रीक्वेंसी लेना है, and S is the class width, ठीक है ना। So that is the concept. तो in this way median class को भी आप लोग बहुत अच्छे से डिफाइन कर सकते हो। अगर मीडियन और मोड STATISTICS का प्रॉब्लम में आपको कुछ भी प्रॉब्लम है तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाके STATISTICS का Video भी देख सकते हो, मैंने फॉर्मूला बता दिया। अगर कहीं पे भी प्रॉब्लम है, सॉल्विंग में कुछ प्रॉब्लम हो रहा है, आप लोग जाके वो रेस्पेक्टिव प्लेलिस्ट को देख के वहाँ से आसानी से निकाल सकते हो। Is that clear बच्चों? Then at last, uh, one relationship is there among mean, median and mode, which is called central tendency का एक रिलेशन रहता है, which will be given by the formula uh, mode equal to 3 median minus 2 mean, uh, or we can replace that one as mean equal to 3 median minus mode by 2, और median equal to mode plus 2 mean by 3. तो बेसिकली अगर ये वाला, उम, कॉन्सेप्ट आप याद रखोगे, mode equal to 3 median minus 2 mean, uh, तो that will be, uh, effective to relate all the respective concept, ठीक है। सो दैट्स ऑल बच्चों for, uh, your revision part. I hope, uh, all are getting all the concept. मैंने ट्राई किया जितना हो सके, uh, मिनिमम टाइम में आप लोगों को मैक्सिमम बेनिफिट देने के लिए। तो all the best for the Term-2 examination. Uh, और अच्छे से मैं और, और थोड़ा अच्छे से Video को आज जल्दी में था मैं इसलिए ऐसे करके बना दिया, बट और थोड़ा इफेक्टिवनेस और, और थोड़ा एग्जाम्पल और थोड़ा कॉन्सेप्ट के साथ और एक वन शॉट Video लाएंगे Term-2 से जस्ट कुछ दिन पहले। अभी के लिए जितना है उतना मैं आप लोग थोड़ा सा एडजस्ट कर लो। एंड आई होप मैंने सारा कॉन्सेप्ट बता दिया है, और थोड़ा जो भी कॉन्सेप्ट बाकी तो कुछ भी नहीं था, आप लोगों का अगर कुछ बाकी है आप लोग जाके, आ, पहले पूरा Video को देख लो, और अगर कहीं पे कुछ आप लोग को लिखना वगैरह रहेगा तो इसका Pdf का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग वहां से डाउनलोड करके अच्छे से रिवाइज करो। और जो भी मैंने पार्ट बोला, जो भी ट्रिक्स मैंने बोला उसको ध्यान में रखेंगे और Term-2 में मैथ्स के लिए बहुत अच्छे से करके आएंगे, ठीक है। अगर आपको Video अच्छा लगा होगा तो आप लोग के जितने भी Class 10 के दोस्त हैं, रिलेटिव्स हैं, उनके साथ शेयर करेंगे तो कि मैक्सिमम रीच पहुंच सके और बच्चों को थोड़ा सा बेनिफिट मिल सके, ठीक है। और बहुत अच्छा अच्छा कंटेंट लेके हम Term-2 का प्रिपरेशन को और थोड़ा बूस्टअप करने के लिए मैंने एक्स्ट्रा क्वेश्चंस, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस लेके आऊँगा बहुत जल्दी। अभी के लिए इतना ही है, Revision आपका हो गया होगा आई होप। अगर अच्छे से आपका Revision हो गया है तो अच्छे से पढ़ाई करो और, उम, बस खुश रहो और बढ़िया से पढ़ाई करो, ठीक है। थैंक यू सो मच, मिलेंगे फिर नेक्स्ट Video में। Till then take care all of you, stay safe, stay at your home. जय जगन्नाथ।